लेकिन अभिनव जी, adarsh anand ने रोया है, बिहार का वो लाल रोया है जिसपे पूरे बिहार को गर्व है।
देखिए, हम आपको नहीं पता है, हम अपने दिल में और जुबान पे बिहार लेके घूमते हैं। जहां जाते हैं वहां हम कहते हैं, क्योंकि हमारे दिल में बिहार है। और जब भी हमारे कोई इस चीज को टटोलेगा ना, हमें बुरा लगेगा। कलाकार बनने के लिए बस दो मिनट चाहिए, पत्रकार बनने के लिए जिगर चाहिए।
लेकिन वो तो कहते,
कलाकार बनने के लिए बस आपके अंदर गॉड गिफ्ट भगवान ने दिया है तो आप बन जाएंगे। आपको गुस्सा आ सकता है, आपके आंखों में आंसू आ सकता है दो मिनट के अंदर, दो सेकंड के अंदर, अगर थोड़ा सा है तो। लेकिन पत्रकार बनने के लिए और लोगों की समस्याओं से लड़ने के लिए आपके अंदर वो जिगर होना चाहिए जो गॉड गिफ्ट में नहीं मिलता है।
लेकिन adarsh anand कहते हैं कि मैं चुटकी में पत्रकार बन सकता हूं, लेकिन आपको कलाकार बनने में सौ जन्म लेना पड़ेगा।
हम भी चुटकी में कलाकार बन सकते हैं, लेकिन ये कलाकार वर्सेज पत्रकार नहीं करना है। बात फैक्ट पे होनी चाहिए, बात तथ्य और आंकड़ों पे होनी चाहिए। क्या सच है, क्या झूठ पर है, क्या झूठ है, बात इस पर होनी चाहिए। कलाकार दो मिनट में बन जाएंगे कि पत्रकार बन जाएंगे, ये डजेंट मैटर। क्यों नहीं बने आप पत्रकार? आप कह रहे हैं कि हमें पैसा नहीं मिला, आप क्या कह रहे हैं कि हमको एक पैसा नहीं मिला। पैसा का भूख है आपको तो आप बन जाते ना पत्रकार, ज्यादा पैसा शायद कमाते। आप कलाकार इसीलिए बने हैं क्योंकि आपके अंदर भगवान ने वो गिफ्ट दिया है, हम उसका सम्मान करते हैं। लेकिन उसकी आड़ में ये मत कहिए कि पत्रकार हम दो मिनट में बन जाएंगे। किसी दिन माइक उठा के और भागलपुर यूनिवर्सिटी का कायाकल्प कीजिए, लड़िए उसके लिए, तब समझ में आएगा कि पत्रकार बनना कितना मुश्किल है। भागलपुर में न जाने कितने लोगों का मर्डर होता है, उनके लिए कभी आवाज उठाइए, वो रिस्क लीजिए अपने ऊपर, तब आपको समझ में आएगा कि पत्रकार बनना कितना मुश्किल होता है। कभी लड़ के देखिए सड़क पे, तब आपको पता चलेगा। जब आप नाचना गाना से फुर्सत मिले ना सर, तो कभी रिस्क लीजिए, तब समझ में आएगा कि पत्रकार बनना कितना मुश्किल है।
मतलब आसानी से पत्रकारों पर सवाल कर देना ये बहुत गलत है।
जो लोग सही पत्रकारिता में कर रहे हैं अपने, अगर जब वो उस पोजीशन पे खड़े होंगे ना, तब उनको समझ में आएगा, तब उनको समझ में आएगा। ऐसे तो दिख जाता है कि व्यूज आ गया, पैसा आ गया, बरबर बोल दिया, लेकिन जब लड़ के देखिएगा ना, जब आदमी एक विधायक का नाम लेता है, एक वीडियो उस पर बनाता है, तो उसके चमचे पीछे लग जाते हैं, डराते हैं, धमकाते हैं, और आदमी उससे फेस करता है, वीडियो तक डिलीट नहीं करता, मैनेज तक नहीं करता है, तब जाके उस पोजीशन पे पहुंचता है। सर
मैदान में आइए, आप तो एक बार ग्राउंड पे आइए और एक बार आप तो सिस्टम से लड़िए, तब जाके आपको समझ में आएगा कि असली पत्रकारिता क्या है और पत्रकारिता का मतलब क्या होता है।
हम रियल पत्रकार नहीं हैं, आप भी नहीं हैं, लेकिन आप उन तमाम पत्रकारों का मत मजाक उड़ाइए जो आप कह रहे हैं कि हम दो मिनट में पत्रकार बन सकते हैं। जी नहीं, हम नहीं मानते हैं कि हाँ भैया उतना फियरलेस हम पत्रकार हैं, चाहे उतना मेरे अंदर एकदम गट्स है, कुछ भी हम कर देंगे। नहीं, हम नहीं कर सकते हैं, चलिए ठीक है, या manish kashyap नहीं कर सकते हैं, ठीक है आप, लेकिन आप तमाम पत्रकारों को वर्सेज कलाकार से नाप नहीं सकते हैं। आपकी कला अलग है, पत्रकारों का चीज अलग है, ये लेवल अलग है मेरे भाई,
मतलब पत्रकारिता कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं पत्रकारिता अलग है और कलाकारी अलग है। एक कलाकार आसानी से पत्रकार नहीं बन सकता और एक पत्रकार कलाकार नहीं बन सकता।
कलाकारी अलग है। पत्रकार बनना इतना मुश्किल है ना, जब आप कलाकार होते हैं और आपको जब मौका मिलता है, मौका नहीं मिलता है तो आपके अंदर का रोंगटा खड़ा हो जाता है, आप आके रोने लगते हैं।
दिखाने लगते हैं कि जिगर में या दिल में हम लेके बिहार घूम रहे हैं, लेकिन पत्रकार ही है सबसे बड़ी बात।
और उस चीज को दिखाने वाला भी पत्रकार ही होता है,
और दूसरी बड़ी बात क्या है कि पत्रकार जाता है इंटरव्यू करने के लिए ना, लोग आधा घंटा बोल के पाँच पाँच घंटा बैठाते हैं, और तब भी वो करके आता है वही पत्रकार।
वही कलाकार
अगर वो भी अपने एटीट्यूड पे ले लेना कि हमारा भी एटीट्यूड है, हमारा भी फॉलोअर सब्सक्राइबर है, तो लोगों तक खबर पहुंचेगी ही नहीं।
हमारे भी व्यूअर हैं,
बट आधा घंटा
वो बात, वो बात उस दिन कल की वो बात भी लोगों तक नहीं पहुंचती जो बात उन्होंने कल के प्रोग्राम के लिए कहा।
हाँ नहीं पहुंचता अगर पत्रकार नहीं होता तो। आपने उसके लिए भी पत्रकारों का यूज किया। अगर आपके अंदर इतना गट्स था तो आप अपने फेसबुक पेज से लाइव आ जाते, आके रो लेते, कह देते बात, देख लिया जाता कितने लोगों तक पहुंचा, किसने क्या रिस्पॉन्स किया नहीं किया।
कहीं ना कहीं पत्रकारों और कलाकारों को तुलना जो उन्होंने किया बहुत गलत किया।
अरे गलत है महाराज, गलत है। वहां पे मुझे बुरा लगा कि पत्रकार लोग खड़े हैं और सुन रहे हैं कि दो मिनट में पत्रकार बना जा सकता है। शायद वो दो मिनट वाले पत्रकार होंगे,
कुछ ऐसे लोग भी जो पत्रकारिता भी कर रहे हैं और एक्टिंग भी करते हैं, कलाकार भी हैं।
समझ रहे हैं ये चीज।
अंततः क्या कहना चाहेंगे इस मामले को लेके, जो sonu sood का जो कार्यक्रम हुआ, manish kashyap को जो टारगेट किया गया, ऐसे तो अगर manish kashyap कोई भी काम करते हैं उसको उसका विरोध होना ही होना है। जैसे नरेंद्र मोदी कोई काम करते हैं तो विपक्षी वाले को उसका विरोध करना ही करना है, सही हो या गलत हो।
ए, इस मैटर में हम बस इतना कहेंगे कि बुरा लगेगा तो हम फोन करके उस व्यक्ति से कहेंगे कि भैया हमको बुरा लगा है, आगे से आप हमको, हम आपसे रिश्ता नहीं रखना चाहते।
और कहीं ना कहीं manish kashyap उनको अपना मानते हैं, तभी उन्होंने उनको इन्वाइट भी किया था और बुलाया भी था।
दोनों लोग अपना मानते हैं भाई, आपने इंटरव्यू उनको दिया है, खुद लिया है, किया है, फोटो शेयर किया है आप लोगों ने, तो इतना बड़ा मैटर हो जाएगा तो पहले हम फोन पे ना बात करेंगे जी कि सोशल मीडिया पे लाइव आके पूरे बिहार में तहलका मचा देंगे कि हमारे साथ गलत हो गया है। अगर किसी के साथ सच में अगर किसी को अपमानित किया जाता है ना तो आके बताता नहीं है कि हम मेरा अपमान हुआ है। आज जब नहीं किया जाता है तब आके ढोंग करता है कि हमारा अपमान हुआ है। ये बात, ये बात एकदम मैं सच्ची बता रहा हूँ। अगर सच में आपका अपमान हो जाएगा ना तो बचाइएगा कि लोगों को पता ना चले कि आपका अपमान हुआ है, लेकिन नहीं हुआ है तो आप आके ढोल नगाड़ा पीट दीजिएगा।
तो कहीं ना कहीं इसका मतलब यह है कि adarsh anand की बेइज्जती नहीं हुई है सर, बल्कि adarsh anand ने पूरे बिहार की बेइज्जती किया है। adarsh anand ने उस बिहार को बेइज्जत किया है जहां पूरे बिहार की चर्चा sonu sood के नाम से हो रही थी कि sonu sood बिहार आए हैं और बिहार की लिट्टी चोखा खाए हैं।
आप एक बार खुद सोचिए, ये मैसेज sonu sood तक पहुंच गया। आज sonu sood सीधे कहे भैया हम तुमसे ना मिले हैं ना देखे हैं, लेकिन खबर पहुंच गई क्योंकि वीडियो वायरल थी सारी की सारी।
उन्होंने ट्वीट भी किया।
तो उतना बड़े, उतने बड़े कलाकार ने आपके लिए लिखा, ये बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है।
बहुत गर्व की बात, हमें गर्व है sonu sood पे कि एक छोटे से मामले पे उन्होंने अपना पोस्ट कर दिया।
गर्वत है, अपना पोस्ट किया, और ये होता है जमीन से जुड़ा हुआ
तो adarsh anand जी आप भी समझ गए होंगे और बिहार की वो तमाम जनता भी समझ गई होगी जो इस मामले को लेकर चर्चा कर रही थी।
आदमी। आखिरी में बस जाते जाते इतना कहेंगे कि लोग गाली तो देंगे ही, क्योंकि लोग सच सुनना नहीं चाहते हैं। लोग बस जो उनको अच्छा लग रहा है वही आप बोल दीजिए तो लोग वाह वाह करेंगे। अगर आपने सच कहा अपने हिसाब से तो लोग गाली देंगे। तो इस मामले में बस इतना कहेंगे कि आप हमें गाली दें या प्यार दें, सच बोलना छोड़ेंगे नहीं, जो हमें अच्छा लगेगा वो बोलना छोड़ेंगे नहीं। बाकी हमारे हिस्से नफरत आए या प्यार आए, दोनों कबूल है।
कबूल।